दोस्तों अगर आपने भारतिये स्टेट बैंक में नयनय अकाउंट रुपेन किया है और आपको डेविट कार आपके एड्रेस पे मिली है तो उस डेविट कार्ड को हम कैसे एक्टिवेट करते हैं आज के इस वीडियो में पूरा प्रोसेस आपको बताने वाले हैं वैसे चार तरीके से आप डेविट कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो लेकिन तीन तरीका हमने कल वाली वीडियो में दी है चौधा तरीका आपको आज के इस वीडियो में दिखाने वाले है कि आप ATM में जाकर किस तरीके से अपना डेविट कार्ड एक्टिवेट कर सकते हो अब घर बै अकाउंट नमबर किसी कागस पर ले लेना है, अपना मोबाल नमबर जो बैंक में दिया हुआ, वो भी आपके साथ होना चाहिए, और डेबिट कार्ड उठा के पहुँच जाए किसी ATM में, खासकर SVI के ATM में ही आपको जाना है, दूसरे ATM में जाएंगे तो आपका पिन नहीं बनेगा, ठीक है, तो आप अपना अकाउंट नमबर, मोबाल नमबर लीजिए, और डेबिट कार्ड लीजिए, और किसी भी नस्दी की ATM में जाएए, SVI के ATM में, और वहाँ पर आपको ATM कार्ड को ATM में अपना कार्ड लगा देना है, और उसके बाद आपके स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको वैसे तो आपके पास पीन है नहीं, तो आप पीन डालोगे क्या, तो थोरा सा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है, वेट करने के बाद आप के सामने कुछ options निकल कर आजाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, थोरा देर वेट करिए, वैसे वीडियो का हमने slow कर दिया है, तो यहाँ पर देख सकते हो options जो है हमारे सामने आचुके हैं, अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे में right side में यहाँ पर दिखाई दे रही है pin generation, pin generation पर click करना है, अब आपको यहाँ पर अपना account number डाल के confirm करना है, अपना account number डाल दीजिए, नीचे वाले जो button है, उस पर press करिए अपना account number, जैसे ही आप account number डाल लोगे, तो फिर आपको यहाँ पर जो right side में सबसे उपर, जो की तीसरे number पर button दिखाई दे रह के confirm करिएगा, और फिर से आपको यहाँ पर बताएगा कि one time pin जो है, आपके mobile नंबर पर आ जाएगी, तो आप जो है mobile लेके गए होंगे, तो आपको यहाँ पर confirm पर click कर देना है, जैसे ही confirm पर click करोगे न, आपके जो number है bank में register उस पर एक OTP आएगी, यानि कि one time pin, अब आप को अपने card को ATM से बाहर निकाल लेना है, और pin आने का इंतजार करना है, जैसे ही आपको pin मिल जाती है, अब आपको अपने card को फिर से ATM में insert करना है, अब उस pin को यहाँ पर डाल के आपको अपना pin change करना होता है, क्योंकि जो pin आपको message के जरीए मिलती है, उससे आप transactions नहीं कर करते हैं, तो क्योंकि हमने तीन बार ऐसा pin generate किया, लेकिन मेरे mobile पर कोई message नहीं आया, तो इसलिए एक alternate तरीका हम आपको बता देते हैं, कि pin जो है, आप अपने घर से ही generate करके जाए, pin generate करना काफी आसान है, आप दूसरे तरीके से pin generate कर सकते हैं, one time pin, आपको क्या करना है, कि अपने जो bank में mobile register है, उस register mobile number से आपको एक SMS भेजना है, 567676 पर आपको लिख के भेजना है, pin, उसके बाद एक space दीजिएगा, उसके बाद अपने debit card के आखरी 4 digit दीजिएगा, जैसे 1, 2, 3, 4, या फिर जो भी है आपका debit card का आखरी 4 digit, वो डालिएगा, उसके बाद एक और space दीजिएगा, और फिर आपने account का last का 4 digit दीजिएगा, जैसे अगर आपके account में last 4 digit 000 है, तो आखरी के 4 digit debit card का भी देना है, और आखरी के 4 digit account number का भी देना है, और उसको भेज देना है, 567676 पर, तो फिर हाथो हाथ आपको जो है, एक pin मिल जाएगा, और उसी pin को आप ATM में जाकर pin change करेंगे, तो दोनों तरीका हमने आपको बदा दिया कि कैसे आप pin मंगा लेंगे, अब आपको ATM में ही रहना है, फिर से अपना debit card insert करेंगे, insert करने के बाद आपको language select करना है, language select करने के बाद आपको banking option दिखाई दे रही होगी, तो banking यहाँ पर दिखाई दे रही है, आपको left side right side कहीं पर भी banking अगर दिखाई दे तो उस banking वाले option पर click कर देना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, banking पर click करने के बाद आपको यहाँ पर pin change पर click करना है, लेफ्ट side में thought option आप यहाँ पर देख सकते हो, sorry right side में thought option आपको यहाँ पर दिख रही है, तो यहा तो फिर आपका जो पिन अभी आया है आपके मुबाइल नंबर पर वो बाला पिन आपको यहाँ पर डाल देना है जैसे ही यह पिन डालोगे आपसे आपको नया पिन डालने को बोला जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो तो कोई नया पिन आप यहाँ पर दर्ज कर आपसे एक बार फिर से उसी पीन को डालने को बोला जाएगा जो नया पीन अभी आपने डाला है वही पीन एक बार फिर से आपको यहाँ पर डाल देना है और जैसे ही वो वाला पीन आप यहाँ पर डाल दोगे आपका जो ट्रांजेक्शन से वो प्रोसेस में जाएगा और सक के नए ATM कार्ड को एक्टिवेट करने की या फिर पिन जनेरेट करने की प्रोसेस तो उमिर है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में दीजे इजाज थैंक यू